नमस्कार, मैं Muskan Chaurasia, India insight channel में आपका स्वागत है। बढ़ते कुछ खास खबरों की ओर। राजस्थान की सियासी जंग के बीच फोन टैपिंग के मामले में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को एंटी करप्शन ब्यूरो ने वॉइस सैंपल टेस्ट के लिए नोटिस दिया है। इससे पहले कांग्रेस से निलंबित विधायक भंवरलाल शर्मा और विश्वेंद्र सिंह, बीजेपी नेता सज्जन जैन और गजेंद्र सिंह शेखावत के वॉइस टेस्टिंग के लिए एसीबी कोर्ट पहुंच गई थी। राजस्थान में चल रही सियासी खींचतान में वसुंधरा राजे के बंगला विवाद भी तूल पकड़ गया है। सोमवार को इस विवाद के दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए राजस्थान हाई कोर्ट ने राज्य के मुख्य सचिव राजीव स्वरूप को अवमानना नोटिस जारी किया है। हाईकोर्ट की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि कोर्ट के बंगले खाली करने के आदेश के बाद भी राज्य सरकार ने वसुंधरा राजे से सरकारी बंगला खाली नहीं करवाया, जो उन्हें मुख्यमंत्री रहते हुए मिला था। मामले की अगली सुनवाई 10 सितंबर को होगी। कोरोना वायरस की स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन का आज से देश के सबसे बड़े अस्पताल एम्स में ह्यूमन ट्रायल शुरू हो जाएगा। शनिवार को दिल्ली की एथिक्स कमेटी ने corona vaccine कोवैक्सीन को ह्यूमन फेज 1 ट्रायल की मंजूरी दी थी। एम्स में वैक्सीन के ट्रायल के लिए लोगों की लाइन लगी हुई है। इसका अंदाजा यही है बताया जा रहा है कि ह्यूमन ट्रायल के लिए 10 घंटे के अंदर 1000 से अधिक लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक बार फिर सचिन पायलट पर तीखा हमला किया है। सोमवार को अशोक गहलोत ने कहा कि सचिन पायलट ने कांग्रेस के पीठ में छुरा घोंपने का काम किया है। उन्हें काफी कम उम्र में बहुत कुछ मिल गया था। सीएम ने कहा कि उन्हें पता था कि सचिन पायलट नाकारा थे। विकास दुबे एनकाउंटर पर सवाल उठाने वाली याचिका पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। यूपी सरकार के तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट में एनकाउंटर को सही ठहराया। उन्होंने कहा कि आरोपी पेरोल पर था। तुषार मेहता की दलील सुनने के बाद सीजेआई ने हैरानी जताई। उन्होंने कहा कि हैरानी की बात है कि इतने केस में शामिल शख्स बेल पर था, इसके बाद ये सब हुआ। कोर्ट ने इस पूरे मामले पर रिपोर्ट मांगते हुए कहा कि ये सिस्टम का फेलियर दिखाता है। एनसीपी के प्रमुख शरद पवार के राम मंदिर निर्माण को लेकर दिए गए एक बयान पर राजनीतिक शुरू हो गई है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता उमा भारती ने शरद पवार के बयान पर को लेकर उन पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि पवार का यह बयान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ नहीं बल्कि भगवान राम के खिलाफ।
ईडी ने भगोड़े मेहुल चौकसी के खिलाफ चार्जशीट दायर की है, जिसमें आरोप लगाया है कि किसी तरह उसने भारत, दुबई और अमेरिका के ग्राहकों और कर्जदाताओं को ठगने के लिए एक संगठित रैकेट चलाया। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक प्रयोगशाला में विकसित हीरे और संपत्ति बेचने के इस रैकेट में शीर्ष वित्तीय संस्थान भी शामिल था। बिहार में कोरोना संक्रमितों की संख्या में हो रही बेतहाशा वृद्धि को लेकर बिना मास्क पहनने वाले सड़क पर निकले लोगों से सरकार जुर्माना वसूल रही है। बिहार में अब तक मास्क नहीं लगाने वाले 60,000 से ज्यादा लोगों से 30 लाख रुपए से ज्यादा की राशि बतौर जुर्माना वसूल की गई है। भारत ने कोरोना संक्रमित मामले में 11 लाख का आंकड़ा पार किया। पिछले 24 घंटे में 40,243 लोग संक्रमित हुए। मरने वालों की संख्या 675 हुई और अब तक में टोटल 11,18,107 लोग संक्रमित हैं, जिनमें से 27,503 लोगों की मौत हो चुकी है। यूएई का पहला मंगल मिशन सोमवार को जापान से लॉन्च हो गया है। यूएई के इस प्रोजेक्ट का नाम होप मार्स मिशन दिया गया। यह अरब का पहला अंतर्ग्रह मिशन है। हालांकि इसकी लॉन्चिंग में मौसम ने कुछ खलल डाला था, जिसकी वजह से लॉन्च पहले टालना पड़ा था। अब आखिरकार मंगल ग्रह के लिए मार्स मिशन होप को लॉन्च कर दिया गया है। अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप यदि चुनाव हार जाते हैं तो क्या वह परिणाम स्वीकार करेंगे, यह सवाल खड़ा हो गया है। हाल ही में उनके द्वारा दिए गए एक बयान से ट्रंप ने एक इंटरव्यू में आगामी राष्ट्रपति चुनाव के परिणामों को स्वीकार करने की प्रतिबद्धता जताने से इनकार किया है। उन्होंने कहा है कि इस तरह की गारंटी देना जल्दबाजी होगा। इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफोर्ड मैदान पर दूसरे टेस्ट मैच के चौथे दिन का खेल खत्म होने तक मेजबान टीम ने 219 रन की कुल बढ़त हासिल कर ली। इंग्लैंड की पहली पारी के जवाब में वेस्टइंडीज टीम पहली पारी चौथे दिन 287 रन पर सिमट गई। ऑयल मार्केटिंग कंपनी ने एक बार फिर डीजल के दाम में 12 पैसे की बढ़ोतरी कर दी है। दिल्ली में 20 जुलाई सोमवार को पेट्रोल की कीमत जहां 80 रुपए है, वहीं डीजल की 81 रुपए प्रति लीटर पहुंच गई है। यह अक्टूबर 2018 के बाद का उच्चतम स्तर है। आज भारतीय शेयर बाजार में बढ़त दर्ज की गई। सेंसेक्स 398 वहीं निफ्टी 120 अंक की बढ़त के साथ हुआ बंद। आखिर में आज का इतिहास। आज ही के दिन 1969 में नील आर्मस्ट्रांग ने चांद पर पहला कदम रखा था। आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।